वर रुखवा रहे थे पपपा, पेपर लीक नहीं रुखवा पा रहे हैं और आज मखॉल बना कर रख दिया है इन लोगोंने एक पेपर नहीं ठीक से करा पा रहे है वर रुखवा रहे थे पपा, पेपर लीक नहीं रुखवा पा रहे है यह तो सरकार चलाने का तरीका है, मतलब इस देश को तमाशा और सरकस बना कर रख दिया है, तो इस परिपेक्ष में सदन शुरू होने जा रहा है, यह सदन वो सदन है, जहां पर विपक्ष की बड़ी मजबूत आवाज होगी, लेकिन एक बात याद रखिएगा, यह जो जु सुना था, इस बार मोदी जी कोई 100 दिन का जुमला का कारेकाल लेकर चल रहा है, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, 100 दिन में से 14 खतम हो चुके हैं, दो हफ्ते हुएं एक्जैक्टली इस सरकार को बने हुए, और इस दो हफ्ते में देश ने जो ट्रेलर देखा है, उससे लो संकी हमले ठमने का नाम नहीं ले रहे, महेंगाई ऐसी कि हर चीज का दाम बढ़ता जा रहा, जैसी सरकार बनी है, जिन बैसाकियों पर सरकार निर्भर है, वो बवाल मचाय हुआ है, मांग पर मांग, और रस तो छोड़िए, बीजेपी का जो अंतर कले है, वो फूट कर साम नहीं आ गया है, तो इन 14 दिनों में क्या हुआ है, थोड़ा विस्तृत जानकारी उसकी समझ दीजिए और उसको परिपेक्ष में डालने की हम कोशिश करेंगे यहां पर, यह सरकार पेपर लीक सरकार है, 70 पेपर लीक किये नोने 7 सालों में, जिससे की करीब-करीब 2 करोड अभियर्थियों के जीवन पर उसका प्रभाव पड़ा है, उनके परिवारों पर उनका प्रभाव पड़ा है, जो कहीं अधिक संख्या है, नीट का एक्जाम MBBS के लिए होता है इस देश में, 24 लाग बच्चे उस एक्जाम को इस बार लिखे थे, धांदली पता चली, यह यह भी पता चला paper leak हुआ है, सरकार के静ा यह, paper leak ही नहीं हुआ है, एक मंन्त्री कहते है paper leak हुआ है दूसरा मंत्री कहता paper leakHA, धर्विन प्रधान आज कुछ कहते है, बच्चे जो है, वो अनिश्चत कालीन जी रहे, BJP के सीधे-सीधे तार जुडे हुए ही हर्यास में, जज कच वरता है कि भाई UGC नेट का पेपर भी लीख हो गया अभी उसी से जूज रहे थे तो CSIR नेट का पेपर स्थगत कर दिया गया अभी उसी से उबरने की कोशिश कर रहे थे जो नीट PG होता है डशानि अभी इसके बारा गंटे पहले रद कर दिया गया गलती है जीटोर मेहनत करते हैं इनके परिवार इनके साथ मेहनत करते हैं व्डरिütना पasına रखें घैस अच्छा राते हैं मतलब इουसे को सरकार चलाने का थारीका है यह वो देश है जिसने लोगों को इस विश्व को बड़े बड़े टेक टाइटिंस जी जिसकी शिक्षा का लोहा दुनिया मानती है और आज मक्हौल बनाकर रख दिया है लोगों ने एक पेपर नहीं ठीक से करा पा रहे हैं वहां से पीछा चूटा रेलवे की बात कर लिजे रेलवे को तबा करने में नरेंद्र मोदी ने कोई कसर नहीं छोड़ी है पिछले साल उडिसा का वो रेल हाथसा याद कीजिए जहां पर 300 से जादा लोगों की मौत हुई थी क्या सबक सीखा उससे अब जालपाई गुडी में फिर रेल हाथसा हो जाता है वहां पर भी की ना इंकी जंदगी की ना इंकी मौत की कवज समझा रहे थे कहां था वो कवज भाई क्यू आपने रेलवे के द्वितिये और अनारिक्षत कोच खतम कर दिये क्यूं हर जगे 아-एसी के कोच लगा दिये कैसे लोग जा रहे हैं दिख रहा हैं आप तिल च्रिम लात चिल्म की बात है कशनीर और जम्मू में एक की बाद एका आतंकी हमला हो रहा है जिस जम्मू संघा त्र सुरक्षा वेवस्था का क्या हाल ये कौन समझाेगा ये अलग बात है कि आपकी हिम्मत और हैसियत नहीं थी कि आप स्रीनगर से बारा मुला से अनंता गरजवली से चलाव लड़ दीजे फिर दिखावे के लिए मनिपूर की बात करी जाने लगी मनिपूर पर बोला समीक्षा बैठक हो रही है एक साल से उपर मनिपूर जल रहा है लेकिन इस देश के प्रधान मंतरी के पास ना तो नियत है और ना समय है मनिपूर जाने का आतम को छोड़के चलिए मेंगाई पर आते हैं सरकार बनते ही दूद के दाम हर कंपनी ने बढ़ा दिये सरकार बनते ही टोल टैक्स के दाम बढ़ गये सीन जी के दाम बढ़ गया आटा का दाम बढ़ गया अरे लाल आखे दिखा नी थी चींको लाल लाल टमाटर शाटक लगना दिया सो के पर करा दिया लाल तमाटर अम हो सकता वित्त मंथ्यां घडयों के काये में लहसं निवोगों की कमर तोड़ेंगे कितना गला रहतें Jawकت महंगाई एक बहुत बड़ा मुद्बा था चुनाओं में, इसलिए आपना कारे गाएं, इसलिए 63 सीठ हा रहे हैं, इसलिए आगाएं माइनॉर्टी में, अब लोगों के उपर आपको डिपेंड करना पड़ रहा है, नाच सीखिये लेसन वो अच्छी बात है हमारे लिए, इ हम चार परसन मुस्लिमा रक्षण देंगे, नरेंदर बोदी ने इस पर लगातार जूट बोला था चुनाओं प्रचार के दौरान, उधर जदियू कहरा है अगनीवीर खतम करो, जदियू यभी कहरा है जातिये जंगर ना कराओ, एक चूने निकल पा रहे हैं मोदी जी के म रहा है, मोहन भागवत का कहना है मणीपूर जल रहा है, आप क्या कर रहे हैं, मोहन भागवत का कहना है विपक्षा आपका दुश्मन नहीं, उसको साथ लेके चलिए, उनका सम्मान कीजिए, राम की अभेला करी, तो राम नहीं आपके अहंकार का इलाज कर दिया, आपको 240 चालिस पर सीमत कर दिया, तो आरेसेस और बीजेपी के जो खटास संबंदों में आगई, वो तो खुलकर सामने आगई, रेकिन खुलकर तो सबसे जादा सामने आया है, वो है सिर्फ हुटावल भारतिये जनता पार्टी के अंदर, उत्तर प्रदेश से शुरुवात करते है पश्चम से पूर्वांचर तक बवाल मचा हुआ है, संगीत, सोम और बालियान में तलवारे खिची हुई है, चिट्थी बाजी एक दूसरे खिलाव होने थी, खुब बयान बाजी हुई, सुर्फ टवल मचा है, वहां से धार्तनगर और अयोध्या में समीक्षा बैटकों म जूतम बाजार हो रहा है, आगे की बात कर लीजे, तो डीम एसपी भी उसमें हाथा पाई में शामिल हो रहा है, भगवानी जाने क्या हो रहा है, बीजेपी में, वहां पर शिवराद सिंग का लड़का कह रहा है, मेरे पिता सबसे शक्तिशाली है, दिल्ली उनके आगे जह रही है, कि जिनको उंगली पकड़के लोगों ने सिखाया था चलना, वो उंगली काटने पर तुले हूँ है, तो ये तो हालत है, सब जानते हैं, हमिच्शा जी और योगी जी के बीच में क्या तलवारे खिची हुई है, तो इस परिपेक्ष में सदन शुरू होने जा रहा है, ये सदन वो सदन है, जहां पर विपक्ष की बड़ी मजबूत आवाज होगी, लेकिन एक बात याद रखिएगा, ये जो जुमले हैं ना, 100 दिन में ये कर देंगे, 125 दिन में ये कर देंगे, रुपिया जो है, संभली नहीं रहा है, एफडियाई गिरती जा रही है तो न निवेश आने को तयार है, न रुपिया सुद्रन होने को तयार है, ये है रिपोर्ट कार पहले 14 दिनों का, ये जलकी है, और ये जलकिया देश देख रहा है, कितने दिर सरकार चलती है, मैं नहीं पता, भविश्यमारी नहीं करेंगे, लेकिन जो गुबारा भुलाया गया था, 56 इंच का हवा भर भर के, रम कर, पुताही करके, उस गुबारे की हवा को जनता ने निकाल दियो और फुस पटाका होकर अप्चि चुग गया है,